आज हम लोग बात करेंगे nsp. ये nsp क्या है? National scholarship 2022, matric inter pass 2022 में जो भी बच्चे मैट्रिक या इंटर में पास किए हैं उनको भारत सरकार द्वारा, यानी बिहार सरकार से तो दिया ही जाता है जो स्कॉलरशिप, और भारत सरकार के द्वारा भी दिया जाता है, कुछ बच्चों को दिया जाता है। इस, इनका नंबर क्रम वाइज मैं बताने वाला हूं आगे कि किन किन बच्चों को भारत सरकार के द्वारा स्कॉलरशिप दिया जाएगा। तो आप नए हैं चैनल पे तो पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और video को लाइक करके मेरे video से जुड़े रहिए। तो आपको पूरा इन्फॉर्मेशन मिलेगा कि आपका क्या-क्या प्रोसेस है, कौन-कौन सा प्रोसेस पार करके आप लोग National Scholarship ले सकते हैं, जिसमें पचास हज़ार तक का इनाम रखा गया है। भारत सरकार द्वारा पचास हज़ार तक का इनाम रखा गया है इसमें स्कॉलरशिप में। ये आपके नंबर वाइज कटअप लिया जाएगा, कोई एग्जाम नहीं होगा, कोई कुछ भी नहीं। आपका नंबर बेस पे कटअप लेके आपको स्कॉलरशिप भारत सरकार द्वारा यानी प्रधानमंत्री द्वारा दिया जाएगा। तो आप video पे बने रहिए। तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं जो भी बच्चे इंटर में पास किए हैं, छात्र के लिए यानी लड़कों के लिए, बॉय के लिए। बॉय के लिए सबसे पहले बात करते हैं इंटर में जो भी बच्चे पास किए उनका क्या प्रोसेस है स्कॉलरशिप के लिए। यानी अगर आप साइंस से हैं, आर्ट्स से हैं या कॉमर्स से हैं, किसी भी कैटेगरी से हैं या किसी भी जात से बिलोंग करते हैं, किसी भी कैटेगरी या किसी भी सब्जेक्ट से बिलोंग करते हैं, कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। आप जनरल से अगर हैं तो आप साइंस में लेकर आए हैं बॉय लड़कों के लिए तीन सौ उनचास नंबर। अगर तीन सौ उनचास नंबर आप साइंस में लेके आए हैं, आर्ट्स में लेके आए हैं तीन सौ एक नंबर और कॉमर्स में लेके आए हैं तीन सौ साठ नंबर। आप जनरल कैटेगरी से हैं तो आप स्कॉलरशिप, National Scholarship का फॉर्म भर सकते हैं। National Scholarship के बारे में मैंने पहले बता दिया कि ये भारत सरकार द्वारा दिया जाता है। बिहार सरकार द्वारा दो, दो, जो दिया जाता है वो फर्स्ट सेकेंड जो, जो भी दिया जाता है उसको मिलेगा ही मिलेगा। अब ओबीसी और ईबीसी वालों के लिए आते हैं, यानी अत्यंत पिछड़ा और पिछड़ा वर्ग के लिए आते हैं। जो साइंस में अगर तीन सौ पचास नंबर लेकर आए हैं, आर्ट्स में तीन सौ तीन नंबर लेकर आए हैं, कॉमर्स में तीन सौ पचपन नंबर लेकर आए हैं, तो वो National Scholarship भर सकते हैं। अब एससी वालों के लिए बात किया जाता है तो उनके लिए साइंस में तीन सौ इक्कीस नंबर, आर्ट्स वाले लेकर आए हैं तीन सौ नंबर और कॉमर्स वाले तीन सौ इकतालीस नंबर लेकर आए हैं, तो वो एससी वाले फॉर्म भर सकते हैं। एसटी वालों की बात किया जाए, ये बॉय के लिए है, एसटी वालों की बात किया जाए तो 331 नंबर साइंस में, आर्ट्स में 310 नंबर और कॉमर्स में 342 नंबर लेकर आए हैं तो nsp भर सकते हैं, National Scholarship का फॉर्म भर सकते हैं और फ़ायदा उठा सकते हैं। अब गर्ल्स की अगर बात किया जाए तो गर्ल्स की अगर बात करें छात्राओं की तो कैटेगरी में आइए जनरल, ओबीसी, एससी, एसटी जो भी है, ओबीसी के ही अंडर में आता है ईबीसी। तो जनरल साइंस में तीन सौ बावन नंबर, आर्ट्स में 327 नंबर और कॉमर्स में तीन सौ सतासी नंबर लेके आए हैं लोग जनरल वाले, तो इसका फॉर्म भर सकते हैं लोग। अगर आते हैं इधर ओबीसी की छात्रा की बात करते हैं, गर्ल्स की, ओबीसी या एबीसी जो भी बोलिए बात सेम है। तो साइंस वाले तीन सौ उनचालीस नंबर, आर्ट्स वाले 316 नंबर और कॉमर्स वाले तीन सौ तिरासी नंबर लेकर आए हैं तो फॉर्म भर सकते हैं। आगे एससी वालों की बात करते हैं, जहां भी आप लोग को सस्पेंस लगे नहीं समझ आए तो आप बेहिचक कमेंट कर दीजिए, मैं सारे कमेंट का जवाब दूंगा। एससी वाले की अगर बात करें तो साइंस में 317 नंबर, आर्ट्स में 301 नंबर और कॉमर्स में 365 नंबर लेकर आए हैं तो वो फॉर्म भर सकते हैं। एसटी वालों की बात करें तो साइंस में 336 नंबर, आर्ट्स में 326 नंबर और कॉमर्स में 375 नंबर लेकर आए हैं तो वो भी फॉर्म भर सकते हैं। और फॉर्म भरने का क्या है कंडीशन वो आगे हम लोग बात करते हैं। इतना आप लोग को तो समझ आ गया हो, नहीं आया हो तो आप ज़रूर कमेंट करें। देखिए आप लोग पेपर में भी निकाला गया है, इंटर के साढ़े पाँच लाख विद्यार्थी होंगे पंजीकृत, यानी फर्स्ट डिवीजन आप पास किए हैं तो आप भर सकते हैं इस फॉर्म को। और यहाँ पे देखते हैं 2020 की अपेक्षा इस बार बढ़ी विद्यार्थियों की संख्या। और कटअप आप लोग को मैंने बता दिया है, कटअप इस प्रकार है, आप लोग देख सकते हैं, पहले भी मैंने बता दिया है। फॉर्म भरने की तिथि क्या है, कैसे कंडीशन है फॉर्म भरने की तिथि, तो आगे video पे मैं बता रहा हूँ। ये मैं अपने कम्युनिटी पोस्ट में डाल दूंगा, आप लोग पूरे तरह से अच्छी तरह से पढ़ लीजिएगा। अभी पढ़ूंगा तो आप लोग का भी टाइम बर्बाद होगा और video बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा, इसीलिए नहीं पढ़ के बता रहा हूँ। आप लोग कम्युनिटी टैग में देख सकते हैं। देखिए इसमें हम लोग देखते हैं बिहार सरकार के द्वारा बिहार बोर्ड की ओर से जो भी छात्र छात्रा पास किए हैं उन्हें सरकार द्वारा पच्चीस हजार का राशि दिया जाता है। इस बार भी बच्चों को आगे पढ़ाई के लिए बिहार सरकार के द्वारा पैसे दिए जाएंगे, जो आप लोग जानते हैं। अब National Scholarship के कटअप की अगर बात करें तो श्रेणी में पास छात्रों को इस बार सरकार द्वारा कहा गया है पच्चीस हज़ार के जगह पर छत्तीस हज़ार रुपया दिया जाएगा। देखिए आप लोग छत्तीस हज़ार रुपया की राशि दी जाएगी, देने का निर्णय किया गया है बिहार सरकार के द्वारा। इस बार यानी 2022 में जो भी पास किए हैं उन्हें लाभ दिए जाएंगे। बिहार सरकार इसके लिए आवेदन लेती है और इस बार भी आवेदन लेगी। मैं डेट आगे बताने वाला हूँ कब से आवेदन लेगी। इसके बाद आवेदन को जांच के बाद छात्र छात्रा को पैसा उनके खाते में भेज दिया जाता है। अब अगर मैट्रिक वाले बच्चों की बात कर लें तो जो भी बच्चे टेंथ में इस साल पास किए हैं, मैट्रिक किए हैं, उनके लिए अगर आपका सिक्सटी परसेंट के ऊपर है तभी आप जाके NSP national scholarship का फॉर्म भरिएगा, क्योंकि सिक्सटी परसेंट के ऊपर का ही बच्चों को कट ऑफ में लेता है नाम। पिछली बार 85 परसेंट जिसका आया था उसका कट ऑफ लिया था, कट ऑफ में नाम आया था। इस बार हो सकता है सेवेंटी परसेंट वालों का भी ले ले। आपका कितना नंबर आया आप कमेंट करके ज़रूर बतलाइए मैट्रिक में। और ये video बनाने का यही मकसद था। साथ में आप लोग जाति आय निवास ऑनलाइन करा लीजिए ताकि आपका आने वाले टाइम में स्कॉलरशिप का फॉर्म भराए या तो फिर आप लोग का एडमिशन में किसी प्रकार की कोई परेशानी ना हो, इसलिए आप लोग सबसे पहले जाति या निवास बनवा लीजिए। जो बच्चे जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हैं उनका जाति नहीं लगेगा, लेकिन निवास प्रमाण पत्र जरूर लगेगा। अब सर्टिफिकेट की बात करें कि ऑनलाइन कराने में क्या-क्या सर्टिफिकेट लगेगा, तो देखिए आप लोग स्कॉलरशिप को ऑनलाइन करने के लिए डॉक्यूमेंट क्या लगेगा। तो फर्स्ट नंबर पे आते हैं रजिस्ट्रेशन नंबर। आप अगर टेंथ पास किए हैं तो टेंथ का रजिस्ट्रेशन नंबर डालिएगा, ट्वेल्थ पास किए हैं तो ट्वेल्थ का रजिस्ट्रेशन नंबर डालिएगा। जहां भी आप ऑनलाइन कराएंगे वो इंसान बता देंगे। हालांकि ऑनलाइन अभी स्टार्ट नहीं हुआ है, एक अगस्त से स्टार्ट होने वाला है। एक अगस्त से स्टार्ट होगा तो मैं भी video बना दूंगा, आप लोग ज़रूर चैनल पर जुड़े रहिए। और दूसरा नंबर क्वेश्चन है कि date of birth, date of birth और total marks. Date of birth जो आपके सर्टिफिकेट में है, मैट्रिक के सर्टिफिकेट में और आधार कार्ड के सर्टिफिकेट में, दोनों सेम टू सेम होना ज़रूरी है। इस चीज़ का विशेष आप लोग ध्यान रखिएगा। और टोटल मार्क्स मतलब मार्कशीट पे जो भी मार्क्स है आप लोग टोटल मार्क्स डालिएगा। आधार नंबर चाहिए और नाम जो आपके इससे मैच करना चाहिए, सर्टिफिकेट से मैच करना चाहिए, ये बात का ध्यान रखिए। अगर आप लोग का आधार कार्ड गड़बड़ है तो जाके जल्द ही सुधार करा लीजिए। फिर बैंक अकाउंट लगेगा, बैंक अकाउंट वही इंसान का लगेगा जो पास किया है मैट्रिक या इंटर में, सेम नाम का बैंक अकाउंट होना चाहिए, यानी आपका नाम जो भी है वही बैंक अकाउंट में भी आपका नाम होना चाहिए। डेट ऑफ बर्थ भी मैच करना चाहिए। और बैंक अकाउंट के पासबुक पे आप लोग देख लीजिएगा I F S C code होगा, जो भी बैंक का होगा, जैसे स्टेट बैंक ऑफ इंडिया मान लेते हैं, S B I zero zero कुछ करके रहेगा, आप लोग देख लीजिएगा, ऐसे होना जरूर है। और बैंक अकाउंट होल्डर नेम अभी मैंने बता दिया कि सेम नाम मैच करना चाहिए। अब मोबाइल नंबर चाहिए, साथ में आपका मोबाइल नंबर वही चाहिए जो अभी चल रहा है मोबाइल नंबर, किसी का भी मोबाइल नंबर दे सकते हैं क्योंकि ओटीपी लगेगा। और इनकम सर्टिफिकेट यानी आय प्रमाण पत्र, आय प्रमाण पत्र आप लोग ऑनलाइन करा लीजिए, टाइम है दो चार दिन में आप लोग का ऑनलाइन कराइएगा तो निकल जाएगा, या तो नज़दीकी के ब्लॉक में जाके आप लोग करा लीजिए। तो ये video बनाने का यही मकसद था। अगर अभी भी आपका कोई क्वेश्चन रह गया हो तो आप ज़रूर क्वेश्चन करिए, मैं जवाब दूंगा। और आई बटन पे देखिए अभी एक video आ रहा होगा जो bihar scholarship का है, जो भी बच्चे मैट्रिक इंटर पास किए हैं उनके स्कॉलरशिप के लिए ये फॉर्म है, तो आप ज़रूर देख लीजिए। ये National Scholarship है, ये bihar scholarship है, तो आई बटन पे जो video आया है एक बार ज़रूर देख लीजिए। तो ये video बनाने का यही मकसद था। आज का video बस इतना ही। जय हिंद दोस्तों।